Hello friends, good morning. कैसे आप सब? आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और कैसे आप सब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज दिन है मंडे और सात तारीख है, सात सितंबर। और आज ना, और ये जब मैं बोलती हूँ ना तो हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब, हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सब, तो मुझे ना रेगुलर जो है एक कमेंट आता है। तो ये कमेंट ना मुझे डेली आता है और वो बोलते हैं ना, वो हमेशा लिखते हैं कि क्या ये आपका डायलॉग बन गया है, डायलॉग क्यों मारती रहती हो। तो मैं ऐसा कोई डायलॉग नहीं मार रही, बस ये मेरा
तो ये मेरा बोलने का तरीका है और सबका जो है अलग अलग बोलने का तरीका रहता है। तो मुझे ऐसा अच्छा लगता है तो मैं ऐसे ही बोलती हूँ।
तो अभी चलिए छोड़िए वो सब बात, अभी सुबह सुबह का टाइम है तो उनको लिखने दीजिए जो भी लिखते हैं। तो मैं उनकी बातों का ना ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही हूँ। और अभी सुबह सुबह का टाइम है तो अभी मेरा सारा काम हो गया है, अभी मैं नहा के आ गई हूँ। और ये ना आज मतलब ड्यूटी नहीं गए हैं, थोड़ा सा चोट लग गया था कल, इसी वजह से अभी
तो अभी जो है डॉक्टर के पास जाएंगे।
तो अभी मैं नाश्ता नहीं बनाई हूँ, तो अभी मैं जा रही हूँ नाश्ता बनाने। और अभी ना हमारा चाय वगैरह हो गया है, तो इनको मैंने हल्दी और दूध दे दिया है। और बच्चे भी, बच्चों को भी मैंने दूध और टोस्ट दे दिया है, तो अभी वो खा रहे हैं। और आज ना मैं सत्तू भर के पराठे बनाऊंगी, तो सत्तू रखा हुआ था, तो अभी मैंने तैयारी कर लिया है सब कुछ। तो ये जो है प्याज वगैरह मैंने काट लिया है, और चॉपर में ना मैं अभी बारीक बारीक काट लूँगी प्याज, लहसुन और ये हरी मिर्च और आटा वगैरह गूंद के मैंने रख लिया है।
तो सबसे पहले मैं अभी चॉपर में मिर्ची, प्याज, लहसुन और इन सबको अभी मैं बारीक बारीक काट लूँगी। उसके बाद जो है मैं सत्तू में डाल दूँगी। तो अभी ना इन इनको मैं छोटा छोटा करके ही चॉपर में डालती हूँ, बड़ा बड़ा नहीं डालती हूँ। नहीं तो बड़ा बड़ा थोड़ा मतलब खींचती हूँ ना उस धागे को, थो, थोड़ा ना जोर पड़ता है, मतलब टाइट लगता है। इसी वजह से मैं अभी छोटा छोटा मैंने चाकू से पहले काट लिया था। उसके बाद जो है मैं चॉपर में डाल देती हूँ। और अभी इसमें मैं नमक डाल देती हूँ और इसको पहले मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह से। और इसके बाद अभी मैं इसमें धनिया के पत्ते और ये नींबू है एक, तो नींबू को भी मैं डाल दूँगी, थोड़ा खट्टापन आ जाए इसी वजह से। वैसे तो डुग्गू को ना पसंद नहीं है खट्टा, तो उसको खट्टा भी नहीं पसंद है, मीठा भी नहीं पसंद है। तो मैं अभी डाल देती हूँ नींबू, क्योंकि इसमें ना मतलब पूरा नहीं निचोड़ा है नींबू में से, तो आधा ही मैंने निचोड़ा है। तो अभी मैंने नींबू डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से अभी मैं मिक्स कर लूँगी। और उसके बाद जो है अभी मैं तवा चढ़ा दी हूँ गैस पे और अभी मैं बेल लेती हूँ सत्तू के पराठे को। तो मैंने पहले बेल लिया है थोड़ा और इसमें देर से दो चम्मच मैं इसमें ये सत्तू को मिक्स करके रखी थी उसको मैं डाल दूँगी और हल्के हाथों से मैं बेल लूँगी रो, रोटी सॉरी पराठे को। और इस आटे में ना मैं हल्का सा, मतलब हल्का सा नहीं, टेस्ट के अनुसार नमक डाली थी और इसमें थोड़ा सा रिफाइंड का मोयन डाली थी और इन सबको मिक्स करके पहले मैं दस मिनट पहले ही गूंद के मैंने रख दिया था। उसके बाद जो है अभी मैं रोटी बना रही हूँ और अभी मैं धीम मतलब धीरे धीरे ही इसको पकाऊंगी। पहले एक साइड पका लेती हूँ, उसके बाद जो है दूसरे साइड पकाऊंगी। तो और इसमें आप घी या रिफाइंड कुछ भी जो है डाल सकते हैं और पका सकते हैं। तो बस ये मेरा पराठा जो है अभी बन चुका है। इसमें मैं रिफाइंड ऑयल डाल देती हूँ और अभी मैं बच्चों को भी दे देती हूँ खाने के लिए। और टमाटो सॉस रखा हुआ है तो उसी के साथ ना बच्चों को दे दूँगी और इनको भी दे दूँगी। तो ये भी अभी डॉक्टर के पास जाएंगे तो ये खा लेंगे पहले, उसके बाद जो है जाएंगे। तो बस अभी आप देख सकते हैं मैं इसी तरह से तरीके से सारे पराठे को बना लूँगी। और मैंने ना यहाँ पे बहुत स्पीड कर दिया था क्योंकि वीडियो ना बहुत लंबा हो जा रहा था, इसी वजह से।
तो फ्रेंड्स अभी ना मैं किचन के कामों से अभी मैंने छुट्टी ले लिया है और अभी ब्रेकफास्ट वगैरह मैंने कर लिया है, अभी लंच नहीं बनाया है, लंच बनाना बाकी है। और मीशो से ना मैंने कुछ सामान जो है मंगाया था तो वो अभी आ चुके हैं, तो वो मैं आप सबको दिखाती हूँ। और ये सारे सामान जो है किचन के हैं, तो किचन के ना मैं ज़्यादा सामान जो है MEESHO APP से मंगाती हूँ। और क्या क्या मैंने मंगाया है तो वो मैं अभी आप सबको दिखाती हूँ। तो सबसे पहले तो मैंने मंगाया ये।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ना बाहर जैसे काम चल रहा है तो बहुत तेज़ जो है आवाज़ आ रहा था, तो यहाँ पे मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो ये मैं चॉपिंग बोर्ड ये मैं मंगाई थी, तो MEESHO APP में ना मुझे ये चॉपिंग बोर्ड मुझे नज़र आ गया तो मैंने ये मंगा लिया, क्योंकि मेरे पास ना चॉपिंग बोर्ड नहीं था। तो मैं पहले क्या करती थी ना, जैसे कि एक पटला था तो ये बना के ला दिए थे मेरे हस्बैंड पटला, तो उसी में ना मैं सब्ज़ी वगैरह मैं उससे काटती थी। तो फिर ये चॉपिंग बोर्ड मैंने मंगा लिया। अब ये ना मेरे लिए बहुत जो है हेल्प, मतलब सब्ज़ी वगैरह मैं इसमें अच्छी तरह से काट सकती हूँ।
और मैंने मंगाया है एक तवा, तो ये तवा है और मेरे पास तवा था तो मैंने ना और एक जो है तवा मंगाया है। तो वो वाला तवा है ना मेरे पास जो तो काफ़ी पुराना है, तो फिर मैंने ना एक तवा मंगा लिया है। तो अभी आप देख सकते हैं ये ना बिल्कुल भी मुलायम है, बिल्कुल बहुत ही मुलायम है, और इधर से भी मुलायम है और इधर से भी मुलायम है। तो ये इस तरीके का तवा है और इसका प्राइस भी मुझे बहुत ही अच्छा प्राइस में मिल गया था, तो मैंने ये मंगा लिया है एक तवा। और रोटी वगैरह भी मैंने यूज नहीं किया है, तो मुझे लग रहा है कि बहुत ही सॉफ्ट है अंदर से, तो रोटी भी जो है सॉफ्ट बनने वाली है, तो मुझे ऐसे ही लग रहा है। तो फिर मैंने ये तवा मंगाया है और पिक में देख सकते हो आप, जैसे पिक में दिया हुआ है ना तो ऐसे ही पिक में मुझे ऐसे ही रिसीव हुआ है। तो ये मैंने मंगाया है।
और और मैंने मंगाया कप, तो मेरे पास कप नहीं थे तो मैंने ये कप मंगाया और इसमें ना दो मग है। तो पहले मैं आप सबको कप दिखाती हूँ। तो ये कप है और बहुत अच्छा से इनका पैकिंग है। तो अभी आप देख सकते हैं इनका पैकिंग, ऊपर से ये थर्माकोल जो है दिया हुआ है और नीचे से भी इनका। तो ये कप छः का सेट है और बहुत ही छोटा छोटा है। तो इस तरीके का है, अभी आप देख सकते हैं बहुत छोटा छोटा है। और पिक में थोड़ा सा बड़ा दिख रहा था और यहाँ पे ना निकला तो एकदम छोटे छोटा सा निकला है। तो मेरे पास कप नहीं था तो मैंने ना ये कप मंगा लिया है। और तो ये इस तरीके का पैकिंग होके आया था। तो ये मैं कप मंगाया मैंने और दो मग भी मंगाई हूँ। तो मग भी जो है इस तरीके सा है। तो ये आए हुए दो से तीन दिन हो गया है। तो मैं इसको ना आज और कुछ भी MEESHO APP से सामान आता है ना तो उसको पहले मैं दो तीन दिन के लिए छोड़ देती हूँ, उसके बाद जो है मैं आप सबको दिखाती हूँ। तो बेड के नीचे जो है मैं सारा सामान रख देती हूँ। और अभी मग दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये मग है दो, ये आप देख सकते हैं। तो ये ना दो मग है, बहुत ही प्यारा प्यारा है। तो ये भी मुझे ना अच्छे प्राइस में मिल गया था। और मग अभी देख सकते हैं ये मंगाया है मैंने। तो छः कप मैंने मंगाया और दो मग मंगाया है। और ये एक इडली बनाने वाला ये Idli Stand है, तो ये मैंने मंगाया है। और ये पिक में ना, पिक में मैं देखी थी ना तो ये बड़ा था और इसमें ना बहुत ही छोटा है, तो मुझे नहीं लग रहा ये यूज होने वाला है, तो उन्होंने छोटा भेज दिया है। तो अभी आप देख सकते हैं कितना छोटू छोटू सा है, बहुत ही छोटा छोटा सा है। तो ये चार है। थोड़ा सा इसका साइज अगर बड़ा रहता है ना तो सही रहता, तो छोटू छोटू सा दिया हुआ है। और ये जो है यहाँ पे लगाने वाला है, तो मुझे नहीं लगता ये यूज होने वाला है। तो मैंने ये इडली सेट मंगाया था। और एक मैंने मंगाया है ये Stool, तो ये Stool मैंने मंगाया है, अभी आप देख सकते हैं ये इस तरह का Stool है। और तो ये Stool मैंने देखा MEESHO APP में, तो मुझे ना पसंद आ गया, तो मैंने ये मंगा लिया है। और इसका प्राइस जो है मुझे लग रहा है थ्री हंड्रेड सेवन रुपीज़ का है। तो तो मैंने ये Stool मंगाया है और ये डुग्गू ने खुद सेलेक्ट किया था, तो <laughs> डुग्गू के लिए मैंने मंगाया है ये Stool. और ये Stool ना काफ़ी मजबूत है, तो बड़े हम बड़े भी बैठ जाएंगे ना इस पर, तो ये जो है टूटने वाला नहीं है। तो मैंने ये Stool मंगाया। और फ्रेंड्स इस Stool का ना कलर भी बहुत सारे थे, जैसे ग्रीन, रेड, पिंक वगैरह सब कलर थे, तो मैंने ब्लू मंगाया है। और यही सारे सामान जो है मैंने MEESHO APP से मंगाया है। तो तो MEESHO APP क्या है आप लोग जो है अच्छी तरह से जानते होंगे, तो अगर नहीं जानते तो मैं छोटा सा एक बता देती हूँ कि MEESHO APP से आप कैसे जो है सामान ऑर्डर कर सकते हो और कैसे यहाँ पे आप खुद के लिए भी सामान मंगा सकते हो और business करने के लिए भी सामान मंगा सकते हो। MEESHO APP जिन्होंने नहीं डाउनलोड किया है तो जल्दी से जाइए मेरे लिंक के थ्रू डाउनलोड कीजिए और पहले ऑर्डर पे सौ रुपये का डिस्काउंट पाइए। तो इन सारे प्रोडक्ट्स का ना लिंक नहीं होता है, इनके कोड होते हैं। तो कोड जो है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो अगर इसमें से कोई भी प्रोडक्ट अगर आपको पसंद आता है तो उसको MEESHO APP के सर्च बार में वो कोड जो है डालोगे तो उस प्रोडक्ट जो है आ जाएगा। और अगर आप उस प्रोडक्ट का स्क्रीनशॉट लगा के वहाँ पे कैमरे का निशान आएगा तो फ़ोटो उसमें अपलोड करो, फिर वो प्रोडक्ट जो है आ जाएगा। तो इस तरीके से भी आप सामान ऑर्डर कर सकते हो। तो चलिए मैं थोड़ा सा डिटेल में बता देती हूँ कि आप कैसे जो है सामान मंगा सकते हो।
तो फ्रेंड्स MEESHO APP जो है एक रीसेलिंग ऐप है। तो यहाँ पे आप जैसे ही MEESHO APP को आप ओपन करोगे यहाँ पे बहुत सारे कैटेगरी आपको मिल जाएगा। वुमेन के मतलब मेंस के, किड्स के, होम एंड किचन के प्रोडक्ट्स, ब्यूटी एंड हेल्थ के। तो यहाँ पे मैं अभी इसके नीचे आ जाती हूँ। तो अभी आपको देखने को बहुत सारे मिल जाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं अच्छे अच्छे साड़ी, सूट्स, मतलब ये ज्वेलरी वगैरह बहुत सारे प्रोडक्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा बहुत ही कम प्राइस में। तो यहाँ पे मुझे ना ये वाली साड़ी पसंद आ रही है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं इसका कलर ऑप्शन ना बहुत सारे रहते हैं। और जैसे ही नीचे जाओगे ना आप तो यहाँ पे आपको रिव्यू देखने को मिल जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं इतने सारे साड़ी में से मुझे ना ये वाली साड़ी जो है प्रिंट वाली ये वाली पसंद आ रहा है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप पहले साइज़ सिलेक्ट कर लीजिए। तो साड़ी का कोई साइज़ नहीं होता है तो फ्री साइज़ कर दीजिए। उसके बाद शेयर now पे क्लिक करके आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर सकते हैं। और यहाँ पे उसके बाद जो है कंटिन्यू कर दीजिए। उसके बाद एड टू कार्ट कर दीजिए, फिर चेकआउट कर दीजिए। उसके बाद जो है यहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। तो आप जैसा भी पेमेंट करना चाहते हो कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ना कैश ऑन डिलीवरी का सिलेक्ट कर लेती हूँ। उसके बाद जो है अगर आप खुद के लिए ये प्रोडक्ट मंगा रहे हो तो आप सेम टू सेम प्राइस जो है लिख दीजिए, जैसे कि फाइव हंड्रेड थर्टी फोर। अगर आप यहाँ पे दूसरे के लिए मंगा रहे हो तो यहाँ पे कुछ मार्जिन रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे ना जैसे कि सिक्स हंड्रेड कर देती हूँ। तो यहाँ पे मेरे ये सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का मार्जिन हो जाता है। उसके बाद प्लेस ऑर्डर कर दीजिए और उसके बाद जो है आपका प्रोडक्ट सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके एड्रेस पे प्रोडक्ट जो है पहुँच जाएगा।
फ्रेंड्स बहुत ही इजी है MEESHO APP से सामान ऑर्डर करना, तो आप जल्दी से जाइए और मेरे लिंक के थ्रू MEESHO APP को डाउनलोड कीजिए और फर्स्ट ऑर्डर पे सौ रुपये का डिस्काउंट पाइए। तो फ्रेंड्स अभी ना हम लोगों ने लंच वगैरह कर लिया है और अभी ना मेरे भाई भी आया था, तो भाई ना कुछ सामान लेके आया था। तो अभी आप देख सकते हैं थैले में ये रखा हुआ है सामान। तो ये जैसे कि मैं जीतिया करती हूँ ना, तो उसमें कोई सामान जो होता है लगता है तो ना मम्मी पापा के घर से आता है, तो वो सामान ना भाई लेके आया था और भाई जो है लंच वगैरह करके चला गया है। और इस थैले में क्या क्या है तो ना मैं अगली वीडियो में दिखाऊंगी। तो ये वीडियो जो है हो गया है बड़ा, तो चलिए इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। तो कैसा लगा मेरा आज की वीडियो, अगर आप सबको पसंद आए तो Like शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं और एक अच्छे नए ब्लॉग के साथ। Thank you.